नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी की अपील, उन्नीस से 25 अगस्त तक मनाया जाए संस्कृत सप्ताह। 19 अगस्त से 25 अगस्त तक संस्कृत सप्ताह मनाया जा रहा है। बता दें, संस्कृत सप्ताह प्राचीन भाषा को बढ़ावा देने और लोकप्रिय बनाने के लिए मनाया जाता है। बता दें, शुरू हो रहे संस्कृत सप्ताह के जश्न के हिस्से के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी से प्राचीन भाषा सीखने और इसे बढ़ावा देने का आग्रह किया है। जबकि केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने संकल्प लेने और भारतीय सांस्कृतिक परंपराओं को भाषाओं के प्रति एक नया उत्साह पैदा करने और संस्कृत को लोगों तक आसानी से पहुंचाने के लिए कहा है। झारखंड में डॉक्टरों की होगी बहाली। झारखंड में डॉक्टरों का बेहद अभाव है, इससे स्वास्थ्य विभाग की सेहत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग को पटरी पर लाने की कवायद की जा रही है। इसी दिशा में डॉक्टरों की बहाली के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। बता दें, तीन सौ उनचास डॉक्टरों की नियुक्ति किया जाएगा। तीस अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं। रेडियोलॉजिस्ट, हेमेटोलॉजिस्ट और मेडिकल अफसर की भी नियुक्ति होगी। रेडियोलॉजिस्ट को डेढ़ लाख रुपए मासिक वेतन दिया जाएगा। शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा ने कांग्रेस पर साधा निशाना। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अन्नपूर्णा देवी ने कहा कि भाजपा ने पिछड़ों और महिलाओं को सम्मान दिया है। भाजपा जो कहती है वह करती है। इससे पहले केंद्रीय राज्य मंत्री के धनबाद पहुंचने पर जोरदार स्वागत किया गया। बता दें कि केंद्रीय मंत्री बनने के बाद पहली बार अन्नपूर्णा देवी के झारखंड पहुंचने पर भाजपा उन्हें सम्मान देने के उद्देश्य से जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है। खूंटी में आठ फुटबॉल ट्रेनिंग सेंटर। खूंटी जिला के सभी छह ब्लॉक में आठ फुटबॉल ट्रेनिंग सेंटर का संचालन होगा। इसके तहत खूंटी के कमंता और टकरा, कर्रा के डूमरदगा और प्लस टू उच्च विद्यालय खेल मैदान, अड़की के जरंगा, मुरहू के लूथर मिडिल स्कूल मैदान, तोरपा के सारिदकेल, रनिया के डांक बांग्ला सीआरपीएफ खेल मैदान शामिल हैं। बता दें, ट्रेनिंग सेंटर का संचालन जिला फुटबॉल संघ और भारत लोक कल्याण संस्था के सहयोग से किया जाएगा। रांची में 15 अक्टूबर तक अतिक्रमण हटाने पर रोक। जल स्रोतों पर अतिक्रमण के मामले में जनहित याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने मौखिक टिप्पणी करते हुए कहा कि अदालत गरीब के साथ है, लेकिन उनके पुनर्वास का उपाय सरकार के पास नहीं है। अदालत रांची को बचाना चाहती है, लेकिन कोर्ट निर्मम नहीं हो सकती है। न्याय सबके लिए समान होना चाहिए, इसलिए गरीबों को नोटिस के साथ थोड़ा ज़्यादा समय देना चाहिए ताकि वो अपनी व्यवस्था कर सके। अदालत ने मानसून तक अतिक्रमण हटाने पर रोक लगा दी है। यह पंद्रह अक्टूबर तक रहेगी।
कोडरमा में एसीबी के टीम एएसआई को दस हजार घूस लेते रंगे हाथ दबोचा। झारखंड के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की हजारीबाग शाखा की ओर से गुरुवार को कोडरमा में छापेमारी की गई। दोपहर करीब 12 बजे दिन कोडरमा जिले के डोमचांच थाना से एक एएसआई रंजीत झा को दस हजार घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी के तुरंत बाद एसीबी की टीम उन्हें अपने साथ हजारीबाग लेकर चली गई। अफगानिस्तान में उथल पुथल के बाद रांची में दो से पाँच प्रतिशत तक बढ़े मेवों के दाम। अफगानिस्तान में जारी राजनीतिक उथल पुथल से वहां का बाजार पूरी तरह प्रभावित हो गया है। अफगानिस्तान को मेवों के बड़े निर्यातक देशों के रूप में जाना जाता है। बता दें, रांची के बाजार में भी दिल्ली के रास्ते अफगानिस्तान से मेवे मंगाए जाते हैं। रांची से राज्य के अलग अलग जिलों में बाजार में इसे भेजा जाता है। अफगानिस्तान के संकट से राज्य में मेवों के दाम में मामूली बढ़त हुई है। बता दें, मेवों के दाम में दो से पाँच प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है। तीस पुलिसकर्मियों का हत्यारा माओवादी गिरफ्तार। झारखंड और बिहार में आतंक का अभिप्राय रहा भाकपा माओवादी का कौलेश्वरी जोन का रीजनल कमांडर रमेश गांझू उर्फ अंकित उर्फ आजाद को चतरा जिला पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, उसकी गिरफ्तारी लावालौंग के बरवाडी नामक स्थान से हुई है। दुर्दांत नक्सली आजाद तीस पुलिसकर्मियों की हत्या का आरोप है। उसके विरुद्ध झारखंड और बिहार के विभिन्न जिलों के थानों में पैंतालीस से अधिक मामले दर्ज हैं। देवघर, गोड्डा व दुमका में बनेंगे तेरह हाईवे विलेज। गोड्डा लोकसभा क्षेत्र में पड़ने वाले चार नेशनल हाईवे के किनारे तेरह हाईवे विलेज विकसित करने की तैयारी की जा रही है। यहाँ एक ही स्थान पर सभी सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। बता दें, गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे की मांग पर केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय हाईवे विलेज तैयार करने पर सहमत हो गया है। सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने करीब डेढ़ साल पहले केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी को देवघर, गोड्डा व दुमका में कुल तेरह जगहों पर हाईवे विलेज विकसित करने के लिए पत्र लिखा था। झारखंड में तेईस नए केस मिले हैं, जो रांची से पाँच, लोहरदगा से तीन, पलामू से तीन, देवघर से दो, गिरिडीह से दो, सरायकेला से दो, धनबाद से एक, पूर्वी सिंहभूम से एक, जामताड़ा से एक, रामगढ़ से एक, साहिबगंज से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ तेईस है। भारत में छत्तीस हज़ार पाँच सौ बानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख संतावन हज़ार सात सौ पैंतीस है।